So guys, Kevel 1000 followers पर आप 20,000 रुपाया पर मंथ Facebook पर Reels को बना कर कमा सकते हैं So guys, Facebook पर Reels कैसे बना है? यानि कि Reels बनाने से लेकर बैंक में पैसे आने तक का पूरा प्रोसेस मैं आपको एकदम डीटेल में बताऊंगा सबसे पहले आप मेरा स्क्रीन सोट देख लीजे यहाँ पर 31,000 डॉलर का अर्निंग हुआ है जो की Kevel और Kevel Facebook पर Reels डाल कर कमाया गया है अगर आप इसको Indian रुपीज में कनवर्ट करते हो तो भाई यह 26,000 रुपे के लगबग में होता है तो कैसे Reels को बनाना है? कैसे Reels को अपलोड करना है? इसका Reels Monetization का Minimum Criteria क्या होता है? क्या भाई आप बिना Monetize कि यह भी Reels डाल कर पैसे कैसे कमा सकते हैं? और Reels का जो 3 गुना अर्निंग ट्रिक होता है कैसे हम एक Reels को बनाकर 3 Multiple तरीके से अर्निंग को कर सकते हैं और जादा से जादा पैसे को बना सकते हैं सारा कुछ प्रोसेस को एकदम डीटेल से समझाओंगा तो आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत जादा important होने वाला है अगर आप Facebook पर Reels बनाकर पैसे को कमाना चाहते हो तो वीडियो को like कीजेगा और वीडियो को उनके पास से जरू कीजेगा जो कि भाईया दिन बर Reels देखकर टाइम को पास करते रहते हैं तो बिना टाइम वेश्च किये चलिए आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं तो देखिए Reels बनाकर पैसे कमाने के लिए सबसे पहले आपके पास एक अच्छा खासा स्मार्टफोन होना चाहिए जिसका back camera अच्छा होना चाहिए कुछ इस परकार का आपके पास एक स्मार्टफोन होगा जिसमें आप इस वीडियो को देख रहे हैं अगर उससे अच्छा क्वाइलिटी का मतलब ठीक ठाक वीडियो जा जाता है फोटो जा जाता है तो भाईया कॉंगरा चुलेशन आप एक स्टेप्स पास कर चुके हो तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे स्टेप्स की तरफ तो दूसरे स्टेप में आपके पास एक फेस्बुक का पेज या फिर फेस्बुक का प्रोफाइल होना चाहिए जिस पर आप सेटिंग्स को करकर भाईया फेस्बुक रील से पैसे को कमा सकते हो तो अगर आपके पास एक फेस्बुक का पुराना प्रोफाइल है अगर आपके पास कोई profile है तो सबसे पहले आपको अपने profile में setting करना होगा और उसको monetization के लिए eligible करना होगा या फिर अगर आपके पास एक page है तो reels का कुछ setting होता है तो भईया वो setting को आपको करना है तो setting करने के लिए यहां से मैंने अपने mobile का screen recording on कर दिया है जो कि इधर चल रहा होगा screen recording on करने के बाद यहां पर आपको click करना यहां पर click करने के बाद देखिए आपका profile कुछ इस परकार से दिखेगा यहां पर देख सकते हैं जो कि एकदम normal profile दिखाएगा और यहां पर देख सकते हैं मेरा 630 फ्रेंट दिखा रहा है तो profile में setting करने से पहले सबसे पहले आपको अपने profile को professional mode में convert करना होगा तो professional mode में convert कैसे करना है तो यहां पर जो आपका three lines दिख रहा है ना इस पर simply click कर देना है जैसे हैं आप इस पर click किजेगा तो यहां पर आपको दिख जाएगा turn on facebook का professional mode यहां पर दिख रहा है यहां पर अगर आपको यह option नहीं दिख रहा है तो आपका profile lock होगा तो सबसे पहले आप अपने profile को unlock कर लिजेगा unlock करने के बाद आप में यह option आ जाएगा तो turn on facebook professional mode पर click करके इसको यहां पर turn on का option दिख रहा है continue वाले option पर click कर दिजेगा जैसे ही आप continue वाले option पर click किजेगा फिर से यहां continue करने का option देगा तो यहां पर देख सकते हैं आपका simply professional mode on हो चुका है इसको on करने के बाद यहां से देखिए आपका professional mode आ चुका है professional mode आने के बाद अब आपको इसमें कुछ settings करना है तो settings करने के लिए यहाँ से थोड़ा सा back आ जाते हैं back आके इसके settings वाले icon में चले जाना है जैसा ही आप settings के उपर click किजेगा थोड़ा सा आपको नीचे slide करना है नीचे slide करना है और यहाँ से तीसरा settings है who can see your reels इसको simply आपको यहाँ से public कर लेना है अगर आपका page है तो page में भी same setting होता है आपको setting में जाके reel पर click करके यहाँ से who can see your reels को यहाँ पर आपको public कर लेना है या फिर जो भी setting आपका दिखाएगा वहाँ से आपको उस settings को on कर लेना है तो settings को on करने के बाद आप में से बहुत सारे ऐसे creators होंगे जो कि भाईया already reels को बना रहे होंगे और बहुत creator ऐसे होंगे जो कि भाईया जिनको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा होगा कि भाईया हम आखिर किस topic के उपर reels बनाए कैसे reels बनाए किया music पर reels बनाने से हमको earning होगा तो देखिये सबसे पहले जो रोग reels नहीं बना रहे हैं जिनको नहीं समझ में आ रहा है कि भाईया हम किस परकार से reels बना सकते हैं से category के उपर Reels बना सकते हैं तो आईए मैं उनको समझा देता हूँ तो देखिए आपके अंदर कोई भी अगर कोई भी एक छोटा सा talent है या फिर जिस काम को आप कर रहे हो पर जेन टाइम में जिस काम को आप कर रहे हो उसी काम का आप recording करके आप Reels को बना सकते हैं या फिर अगर आपके अंदर कोई टाइलेंट है तो उस टाइलेंट का उप्योग करके आप Facebook के उपर Reels को बना सकते हैं अगर आपके अंदर कोई टाइलेंट नहीं है अगर आप काम को नहीं दिखाना चाहते हैं तो बाइया Google पर जाकर सर्च मारिएगा Funny Sairi तो Funny Sairi बोल कर आप Reels को बना सकते हैं Love वाला Sairi को बोल कर Reels को बना सकते हैं कोई बाइया Comedy या चुटकुला वाले Sairi को अब पढ़कर उसको As Ais Ais अपना Sound में Reels को बना सकते हैं चौथा तरीका होता है कोई भी बहुत सारे गाने आते रहते हैं जो कि Facebook के लाइबरेरी में होता है उस पर आप lipsing करके Reels को बना सकते हैं या फिर कोई ऐसा creativity कर सकते हैं जो कि Facebook पर कोई नहीं कर रहा है या फिर जो trend चल रहा है ना trending topic के उपर आप Reels को बना रहा है तो भाईया आपके अंदर एक query city जाग जाएगा कि भाईया अब हमको पैसे कम मिलेंगे और पैसे कैसे मिलेंगे तो देखिए पैसे मिलने के लिए बहुत सारा criteria होता है और बहुत सारे चीजों होता है और अंत मैं मैं आपको बताऊंगा कि भाईया बीना monetize किये और बीना कुछ मेहनत किये आप free for cut में पैसे को कैसे कमा सकते हैं तो चलिए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि Facebook Reels monetization का minimum criteria क्या होता है कितने followers पर मेरे पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा और कैसे हम Reels को बनाएंगे ताकि तुरंत monetize हो जाएगा बीना भाईया monetize किये हम Reels से पैसे कैसे कमा सकते हैं और त्री गुना trick क्या है जो कि मैं इसको अंती में बताऊंगा सबसे पहले Reels monetization का criteria क्या है तो उसके लिए सबसे पहले आपको professional dashboard के उपर click करना है थोड़ा सा आपको नीचे slide कर देना है जैसे हैं आप थोड़ा सा नीचे जाएगा monetization के उपर click किजेगा और जैसे हैं आप monetization के उपर click किजेगा तो आपके सामने सारा monetization tool खुल कर आ जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप Facebook के उपर reels बनाते हैं तो केवल दो monetization tool से आप Facebook reels को monetize कर सकते हैं सबसे पहले होता है Facebook star monetization जो कि अगर आपका 30 दिनों में 500 followers increase हो जाता है 30 दिनों के बितर तो आप भाईया Facebook star monetization के लिए eligible हो और दूसरा होता है Facebook का ads on reels अगर आपके Facebook profile या फिर page के उपर 1000 followers complete हो गया है अगर आप अपने Facebook profile या फिर page के उपर अच्छे quality को reel को upload कर रहे हो एक category के उपर reel को upload कर रहे हो और regular reel को upload कर रहे हो और एक ही timing के उपर reel को upload कर रहे हो तब भाईया Facebook ads on reels के लिए आपको invitation आएगा इसके लिए कोई criteria नहीं होता है उसको आपको भाईया 1000 followers पर भी मिल सकता है 2000 followers पर भी मिल सकता है 5000 followers पर भी मिल सकता है इसके लिए Facebook ने कोई criteria निर्दारित नहीं किया है मतलब minimum 1000 followers पर आपको मिल सकता है और 500 followers से आपको पैसे आना स्टार्ट हो जाएंगे तो अगर आप Facebook के उपर Reels बना रहे हो तो इसके आपको तीन फाइदे हो गए है सबसे पहले Facebook अस्टार से आप पैसे कमा सकते हो जो कोई कमाता नहीं है यह एक बेकार monetization tool हो गया दूसरा ads on Reels से आप तगड़ा earning कर सकते हो और तीसरा जो होता है जैसे ही आप Reels को डालना स्टार्ट करोगे न तो उसका watch time count होगा और उसका followers count होगा जिससे आप in stream ad को भी monetize करके भाईया long video को upload करके आप पैसे को कमा सकते हो आप बात कर लेते हैं कि भाईया बीना monetize किये भी क्या हम facebook पर Reels बना कर पैसे को कमा सकते हैं तो जी हाँ बिल्कुल कमा सकते हैं बस इसको बस ध्यान से समझेगा अगर आपका views अच्छा खासा आ रहा है अगर आपका Reels add on Reels से monetize नहीं हुआ अगर आपको add on Reels का option नहीं मिला है तो आप केवल trick लगा कर भी पैसे को कमा सकते हो जैसे for example के लिए मान लीजे अगर आप 20 सेकेंड का Reels बना रहे हो ना तो Reels को 15 सेकेंड का बना येगा और last का 5 सेकेंड है ना उस पर आप किसी भी परकार के add को लगा कर किसी product को बेच कर आप पैसे को कमा सकते हो चलिए example मैं आपको समझा देता हूँ अगर आप IPL से related videos बना रहे हो तो भाईया last के 15 सेकेंड जैसे आपका Reels बना रहे हो तो 10 सेकेंड जो है starting में वो भाईया cricket का जिस परकार से आप Reels को बना रहे हो उस परकार से Reels को बनाईएगा और last का जो 5 सेकेंड है ना भाईया उसमें आप last का 5 सेकेंड में ये बोलिएगा कि देखिए इस परकार का बैड है इसमें offer चल रहा है इस बैड को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मेरे bio में आपको link मिल जाएगा या फिर 5000 आदमी तो जरूर कर देंगे अरे 5000 आदमी नहीं भी कर देंगे भाई तो 100 आदमी तो जरूर कर देंगे तो भाईया जिस परकार से बल्ला का प्राइस रहेगा या फिर जिस परकार से आपके product का प्राइस रहेगा उसके अनुसार आपका 2-3% कमिशन आपके Amazon अप्लियेट में एड हो जाएंगे जिससे आप पैसे को कमा सकते हो दूसरा तरीका कर सकते हो बहुत सारे ऐसे अर्निंग अप्लिकेशन आते हैं जिसका बहिया इन्विटेशनल लिंक भेज कर आप बहिया लिंक को प्रमोट करके आप उससे भी अच्छे खासे अर्निंग को कर सकते हो या फिर audience को अगर आप टेलीग्राम पर भेजोगे तो अगर आपके टेलीग्राम पर अच्छे खासे active member हो जाएंगे तो भाईया वहाँ से भी आप अच्छे खासे पैसे को generate कर सकते हो तो आप बात कर लेते हैं भाईया तीन गुना trick का कि मतला आप एक reel बना कर तीन गुना पैसे को कैसे कमा सकते हो तो देखिए जो भी आप reel को upload कीजेगा जो भी आप reel को बनाईएगा सबसे पहले उसको facebook पर upload कीजेगा तो आपको ads on reel से पैसा मिलेगा अगर उसको आप youtube पर upload कीजेगा तो भाईया youtube 100 से पैसा आएगा अगर आप उसको hippie पर upload कीजेगा तो भाईया hippie भी आपके reel के बतले आपको पैसा देगा और उसी reel को आप upload करके instagram पर भी followers को बढ़ा सकते हैं मतलब एक reel को आपको बनाना है और तीन जगा से पैसे को कमाना है यह होता है तीन गुना ट्रिक अगर आप reel को बना रहे हो के वहल फेस्बूक पर डाल रहे हो तो भाईया आपसे बड़ा बुड़वा कोई नहीं है भाईया जब reel को बना ही रहे हो hippie पर डालो, insta पर डालो, youtube पर डालो, facebook पर डालो हर जगा डालो, एक reel को बनाओ और हर जगा से पैसे को कमाओ अगर आपको मान के चलिए किसी कानल पर फेस्बूक में प्रोबलम भी हो गया तो भाईया youtube से पैसे आएंगे, hippie से पैसे आएंगे instagram पर मोसन से पैसे आएंगे तो भाईया हर जगा reel को डालो और हर जगा का अल्गोरिदम अलग अलग होता है तो आपको कहीं सा ना कहीं से पैसे आने लगेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही जो reel देखकर टाइम पास करते रहते हैं उनके पास वीडियो का लिंक से एर जरूर करें ताकि वो भी reel को देखकरना, reel को बना कर पैसे को कमा पाएं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद